शुक्रवार की शाम को घर पर ही करें ये आसान उपाय, दौड़ी आएगी माता लक्ष्मी, देगी मनचाहा वरदान। शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी को समर्पित होता है। इस दिन ये उपाय करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है और भक्तों को धन्य धान्य की प्राप्ति का वरदान देती है। हिंदू धर्म में सप्ताह का हर दिन किसी न किसी देवी देवताओं को समर्पित होता है। आज शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी को तो समर्पित होता है, इसके साथ ही शुक्रवार का दिन शुक्र देव भी समर्पित होता है। ज्योतिष में शुक्र देव को प्यार और सौंदर्य का देवता माना जाता है। शुक्र देव को माता लक्ष्मी के साथ साथ शुक्र देव की पूजा करने से सुख, समृद्धि और धन वैभव की प्राप्ति होती है। इसके साथ ही दाम्पत्य जीवन में विशेष सुख की प्राप्ति होती है। ऐसे में आज शुक्रवार की शाम इन उपायों को करने से वैवाहिक जीवन में सुख के साथ साथ धन और वैभव की प्राप्ति होती है। पहला उपाय, शुक्रवार की रात को सोते समय घर में उत्तर पूर्व दिशा में घी का दीपक जरूर जलाएं। मान्यता है कि ऐसा करने से मां लक्ष्मी आपके घर पर अकार धन बरसाती है। दूसरा उपाय, शुक्रवार के दिन गाय को पालक खिलाएं। इसके अलावा शुक्रवार को भोजन करने से पहले ताजी रोटी को घी और गुड़ के साथ गाय को खिलाएं। ऐसा करने से माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी और घर में किसी प्रकार की आर्थिक समस्या नहीं रहेगी। तीसरा उपाय, शुक्रवार की रात को सोने से पहले मां लक्ष्मी की मूर्ति पर मोगरे का इत्र या मोगरे की माला अर्पित करें। ऐसा करने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होती है और घर में धन का आगमन होता है। चौथा उपाय, शुक्रवार की शाम को पंचमुखी दीपक या पांच बाती वाले से माता लक्ष्मी की आरती करें। इससे घर में सकारात्मक आएगी तथा जीवन में धन और वैभव की वृद्धि होगी। छठा उपाय, शुक्रवार को कपूर में थोड़ी सी रोली डालकर मां लक्ष्मी की आरती करें तथा इसकी राख को लाल कागज में लपेटकर अपने पर्स में रख ले। जीवन में पैसे का प्रवाह बढ़ जाएगी। शुक्रवार को हाथ में सुपारी और तांबे का सिक्का लेकर मां लक्ष्मी का ध्यान करके इन दोनों को ही चीजों को पर्स में रखें। घर कभी पैसे से खाली नहीं होगी।